बेटी माता पिता से जिद कर रही थी कि माता पिता मार्केट जाकर उसके लिए मैगी ले आएँ, कोल्ड ड्रिंक ले आएँ, थोड़ा सा सामान जो उसको चाहिए वो जाकर ले आएँ, क्योंकि उसका मैगी खाने का मन है, कोल्ड ड्रिंक पीने का मन है। और माता पिता को उसकी ये ज़िद माननी पड़ती है क्योंकि उनके पास कोई औलाद नहीं थी, सिर्फ वही उनकी बेटी थी, इकलौती बेटी, जिसको उन्होंने बड़े ही प्यार से, बड़े ही दुलार से पाल पोस कर बड़ा किया था। आज वो उन्नीस साल की हो चुकी थी और आज भी वो उससे ही उतना ही प्यार करते थे जितना पहले करते थे। तो इसीलिए उसकी ज़िद मानकर माता पिता मार्केट जाते हैं, उसके लिए कोल्ड ड्रिंक, मैगी और जो सामान उसने मंगाया था वो लेकर आते हैं। लेकर आने के बाद उसके सामने रख दिया जाता है और उसके बाद उससे बड़े ही प्यार से बातचीत करना शुरू की जाती है। लेकिन बातचीत करने के बाद थोड़ी जैसे ही बातचीत आगे बढ़ती है तो माँ अपनी बेटी के दोनों हाथों को पकड़ लेती है और जो उसका पिता था वो उसके गर्दन पर कसकर उसकी गर्दन को पकड़ लेता है, जकड़ लेता है और माँ और पिता के दिमाग पर मानो शैतान सवार हो जाता है। उस बेटी को ज़मीन पर गिराकर उसके गले को जब तक दबाए रहती हैं जब तक उसकी साँसें नहीं थम जाती, और साँसें थमने के बाद उनका गुस्सा शांत नहीं होता। उन्होंने फिर अपनी ही बेटी को हिस्सों में काटना शुरू करते हैं। उसके शरीर के अलग अलग पार्टों को काटा जाता है। हैरान करने वाली बात है, जिन माता पिता ने अपनी बेटी को जिन हाथों से पाल पोस कर बड़ा किया था वही हाथ अपनी बेटी के आज टुकड़े कर रहे थे और टुकड़े करने के बाद वो बोरे में भरते हैं और प्लानिंग के तहत क्या पुलिस उनको ना पकड़ पाए तो उन टुकड़ों को ले जाकर छुपा देते हैं, पोखर में डाल देते हैं कि जिससे जल्द से जल्द ये टुकड़े ख़त्म हो जाएं। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर इकलौती बेटी जिसको पाल पोस कर बड़ा किया, जिसकी कुछ देर पहले जिसकी डिमांड को पूरा किया था, आखिर ऐसा क्या हुआ कि माता पिता ने उसको मार दिया और फिर उसके हिस्से कर डाले और हिस्सों को फेंक भी आए। सवाल बड़ा है, लेकिन दूसरा मामला ये भी है कि आखिर पुलिस ने उन हिस्सों से, जब माता पिता ने इतनी प्लानिंग से वो हिस्से फेंक दिए थे, तो पुलिस फिर माता पिता तक कैसे पहुंची और इस घटना का इसका खुलासा कैसे हुआ और ये घटना कहाँ की है। तो ये पूरा जो मामला है आपके सर को चकरा देगा और आपको हैरान कर देगा कि एक छोटी सी गलती, एक छोटा सा गुस्सा और एक छोटी सी वजह से आखिर लोग हैवान बन कैसे जाते हैं। तो चलते हैं और जानेंगे इस मामले को शुरू से लेकर तो दोस्तों, मेरा नाम माज है, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और इस चैनल पर अब बराबर वीडियोस आएंगी क्योंकि काफ़ी टाइम से इस चैनल पर हमने वीडियो नहीं डाली थी, तो इस चैनल पर भी बराबर वीडियोस आती रहेंगी। आप लोग कैसे हैं, आप लोग कैसे हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और लास्ट में जिन लोगों ने इससे पहले वाली वीडियोस में कमेंट किए थे उनके जवाब मैं आखिर में दूंगा, इसलिए वीडियो में बने रहें। फिलहाल में जो आज की घटना है उस घटना की चर्चा बहुत तेज़ी से चल रही है। चर्चा होने की वजह यह है क्या 2024 में जो 8 मई है आठ मई को बिहार की भागलपुर कोर्ट के अंदर एक माता पिता और एक शख्स को सज़ा सुनाई जानी है और सज़ा इस बात पर कोर्ट सुनाएगा कि उन लोगों ने अपनी बेटी की पहले हत्या की और उसके बाद अपनी बेटी की ही इकलौती सगी बेटी के टुकड़े कर कर उसको छुपा दिया। तो सज़ा सुनाई जाएगी आठ मई को, इसलिए चर्चा का माहौल बना है। हर कोई जानना चाहता है कि आखिर उन माता पिता ने अपनी बेटी को क्यों मारा, आखिर मामला क्या था, क्योंकि अब ज़्यादा सुर्खियों में मामला चल रहा है। जिस टाइम पर ये घटना हुई थी उस टाइम पर भी था, लेकिन फ़िलहाल में बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो इसलिए आज हमने इस घटना को सुना, सुनाने की सोची। लेकिन ये घटना कब की है और शुरुआत कब हुई, तो घटना की तरफ बढ़ते हैं। घटना 2022 की 27 फरवरी की है। 27 फरवरी को बिहार के भागलपुर ज़िले का एक गांव पड़ता है कहलाव गांव, और उसी गांव के बराबर में अकबरपुर गांव है, मतलब दोनों गांव मिले हुए हैं। वहीं का हरेराम पांड्या तालाब है। वहीं से लोग सुबह सुबह सात बजे के टाइम पर दौड़ टहल लगाने के लिए निकले हुए थे 27 फरवरी की सुबह। लेकिन उसी बीच जो वहाँ के चौकीदार थे योगेश पासवान, वो वहाँ से हर रोज़ टहल लगाते हुए निकलते थे, टहलते थे। तालाब में उनकी नज़र पड़ती है कि एक बोरा है, बोरा काफ़ी बड़ा है और उस बोरे के अंदर कोई बड़ी सी चीज़ है। मतलब ऐसा तो नहीं है कि कुत्ता हो, बकरी हो, लेकिन कुछ बड़ा है, क्योंकि एक बोरा बड़ा सा है और उसके बराबर में एक और बोरा है। उन दोनों चीज़ों के ऊपर मक्खियाँ भिनभिना रही थी और बहुत बुरी गंध आ रही थी। मतलब इतनी बुरी गंध कि जैसे किसी जानवर के सड़ने पर नहीं, किसी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक कोई और चीज़ है उसके सड़ने से आ रही है। तो उनको लगता है कि अगर कुत्ता होता या कोई जानवर होता तो वो एक बोरे में होता, दो बोरों का मतलब क्या है। इस चीज़ से उनका ध्यान जाता है। और जाहिर सी बात है, कोई इंसान जो उस तालाब के पास से रोज़ाना टहल लगाता हुआ निकल रहा हो और वो अचानक से वहाँ पर दो बोरे देखे तो फ़ौरन वो वहाँ की जो कोत जो चौकी थी वहाँ पर फ़ोन करते हैं, पुलिस को सूचना देते हैं, पुलिस मौके पर पहुँचती है। अब जब पुलिस मौके पर पहुँचती है तो उन बोरों को बाहर निकाला जाता है। अभी किसी को यकीन नहीं था कि आखिर बोरों के अंदर क्या हो सकता है, क्या लाश भी हो सकती है, किसी को यकीन नहीं था। लेकिन सबको ऐसा ही लग रहा था कि शायद कोई जानवर वगैरह होगा। लेकिन जैसे ही बोरे निकाले जाते हैं और खोला जाता है तो गांव वालों की चीखें निकल जाती हैं, जिनके छोटे दिल थे उनको सदमा सा लग जाता है, क्योंकि अंदर कटा हुआ हाथ था, पैर था, शरीर के दूसरे हिस्से भी थे और वो एक लड़की का शरीर था। मतलब किसी लड़की के शरीर को काट दिया गया था। और ये हो सकता है तीन चार दिन पहले की बात हो, क्योंकि ज़्यादा शरीर पूरे तरीके से सड़ा नहीं था, सिर्फ बदबू मार रहा था। तो वहीं शरीर के हिस्से देखे जाते हैं। दूसरा बोरा जब खोला जाता है तो उसमें सर भी निकल आता है। सर निकलता है, पुलिस अब देखती है कि आखिर ये कौन लड़की है। सबसे बड़ा सवाल ये था कि आखिर शिनाख्त हो सके। तो फ़ौरन जो गांव की भीड़ थी उसको फ़ोटोज़ दिखाए जाते हैं और जो जो लोग वहाँ पर मौजूद थे वो लोग चेहरा देखते हैं। अब सब लोग चेहरा देखते हैं, फ़ोटो देखते हैं, गांव में इधर उधर गांव में आसपास सूचना दे दी जाती है कि हो सकता है किसी की बेटी, किसी की लड़की गायब हो। तब ये सूचना देने के बाद कोई भी ऐसी रिपोर्ट नहीं थी तो गुमशुदगी की थाने में दर्ज हुआ, आसपास थानों में भी नहीं थी। सवाल ये था कि आखिर लड़की कौन है। अब जब पता पोस्टमार्टम के लिए टुकड़ों को उठाकर भेज दिया जाता है, दूसरी तरफ पुलिस छानबीन में लगी हुई थी। उसी बीच पुलिस को सूचना मिलती है कि ये जो लड़की है, ये लड़की कहलाव गांव की ही रहने वाली है और दीप नारायण जो वहीं गांव में रहते हैं उनकी ये लड़की है। इसकी उम्र लगभग 19 साल है, 18 से 19 साल है और इसकी माँ का नाम टीना देवी है। ये इकलौती लड़की थी और माता पिता सुकून से अपने घर पर हैं, लेकिन लड़की उन्हीं की है क्योंकि जिन लोगों ने इनकी बेटी को देख रखा है उन्होंने चेहरा पहचान लिया है। अब जब चेहरे की शिनाख्त हो गई तो पुलिस फ़ौरन दीप नारायण के घर पहुंचती है, उनसे बोलती है कि तुम्हारी बेटी कहाँ है, तो बोलते हैं कि वो रिश्तेदार के यहाँ पर गई है, बाहर अभी फ़िलहाल में घर पर नहीं है, हमारी बेटी बिल्कुल ठीक ठाक है। पुलिस बोलती है कि ठीक है, अपनी बेटी को फ़ोन लगाओ और हमारी अभी की अभी बात करवाओ वीडियो कॉल पर। जब ये सवाल होता है तो जो दीप नारायण थे वो घबरा जाते हैं और जो उनकी पत्नी थी टीना देवी वो भी घबरा जाती है। पुलिस दोनों को हिरासत में ले लेती है, उठाकर ले जाती है, सख्ती से पूछताछ करती है कि आखिर तुमने अपनी बेटी का क्या किया, क्या नहीं किया और जो टुकड़े मिले हैं वो किसने किए। अब जैसे ही ये सवाल जवाब होते हैं तो माता पिता टूट जाते हैं और रोते हुए बोलते हैं कि हाँ बिल्कुल, वो जो टुकड़े हैं वो हमने किए हैं, किसी और ने नहीं। पुलिस वाले हैरान हो जाते हैं, हर किसी के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है कि क्या जिन माता पिता ने अपनी बेटी को पाला था उन्होंने ही टुकड़े भला कैसे कर दिए अपनी सगी बेटी के। जब माता पिता से पूछा जाता है तो बोलते हैं क्या हमारी शादी के बाद ज़िंदगी में हमारी ये टी हमारी जो लड़की थी जिसका नाम सुमन था, ये आई और आने के बाद ज़िंदगी बिल्कुल ठीक ठाक चलती रही। हम अपनी बेटी के साथ बेहद खुश थे। सुमन की आदत, हर चीज़ सुमन हर चीज़ में अच्छी थी, पढ़ने लिखने में भी बहुत अच्छी थी। लेकिन ये जो ये जो 24 फरवरी थी 2022, 24 फरवरी थी, 24 फरवरी की शाम लगभग 6 बजे का टाइम हो गई। हम लोगों से बोलती है कि कुछ इसको खाना है और फिर हमें भी कुछ सामान लेने जाना था मार्केट में। तो हम दोनों बोलते हैं कि बेटा तुम घर पर रहो, हम तुम्हारे लिए भी सामान ले आएंगे और जो हमें सामान लेना है वो भी हम मार्केट से ले आएंगे, क्योंकि हमारा गांव है, हमें बाहर दूर जाना पड़ता है। और हम मार्केट की तरफ चले जाते हैं। वहाँ जाने के बाद सामान वगैरह ख़रीदते हैं, थोड़ा सा शाम अंधेरा सा हो जाता है और जब हम अंधेरे में रात के टाइम वापस आते हैं तो हमारा गेट बंद था। गेट को बजाते हैं, गेट जैसे ही खुलता है हमारी बेटी के पसीने छूट रहे थे, उसकी हालत ऐसी हो रही थी कि पता नहीं बड़ी परेशान हुआ। मुझसे पूछते हैं कि आखिर तुम्हारी हालत कैसी है, अंदर कौन है, तुमने इतनी देर बाद गेट कैसे खोला। सिर्फ ये सवाल थे कि अचानक से एक लड़का निकलता है अंधेरे का फ़ायदा उठाकर और बाहर की तरफ भाग जाता है। मतलब वो हमारी बेटी के साथ अंदर घर में था और जाहिर सी बात है घर के अंदर हमारी बेटी के साथ होगा तो वो उसका प्रेमी होगा, कौन कोई और कैसे हो सकता है। अब अपनी बेटी को हम रूम में ले जाते हैं, उससे पूछताछ शुरू करते हैं। अब इतने प्यार से हमने उसको पाला पोसा था, उसको इतनी अच्छी शिक्षा दी, संस्कार दिए, लेकिन वो हमारे जाने के बाद उसने एक लड़के को बुलाया और वो लड़का कौन था ये हमें नहीं पता थी। इसलिए हम अपनी बेटी से पूछना शुरू करते हैं कि बेटा जो लड़का तुम्हारे साथ था वो कौन था और तुम्हारा प्रेमी था, उसका नाम बताओ। लेकिन वो नाम नहीं बताती। मैं और मेरी पत्नी दोनों उससे, सुमन से बहुत पूछताछ करते हैं, लेकिन सुमन ज़रा सा भी मुंह नहीं खोलती। हम उसको टॉर्चर करते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, तमाम यातनाएं देते हैं, लेकिन फिर भी नहीं मानती। हम लोग एक ही कमरे में थे, उसके उसके लिए जो कोल्ड ड्रिंक लाए थे वो भी रखते हैं। हर तरीके से हमने कोशिश कर ली, लेकिन वो अपने प्रेमी का नाम बताने को तैयार नहीं थी। इसी बात पर मैं और मेरी पत्नी को गुस्सा आ जाता है। मेरी पत्नी ने उसके हाथ पकड़े और मैंने उसके गले को पकड़ लिया और इसी गुस्से में हमें कब पता ही नहीं चला कि हमारी बेटी की सांसें कब रुक गई। सांसें रुकने के बाद हमारे हाथ पैर फूल जाते हैं कि अब ये तो ख़त्म हो गई, अब हम क्या करें, हमें तो जेल पहुंचा दिया जाएगा, पुलिस को पता चलेगी तो हम जेल जाएंगे। तो उसी टाइम पर हमारे दिमाग में आता है कि इसके जो इसका शरीर है इसके हम टुकड़े कर देते हैं। टुकड़े करने के बाद फेंक आएंगे, जल्दी से ख़त्म हो जाएंगे, किसी को पता नहीं चलेगा। और फिर हम मार्केट से जो हमारे पास कुल्हाड़ी थी, आरी थी, ये लेकर आते हैं और घर में ही दो दिनों तक टुकड़े कर लेते हैं। टुकड़े करने के बाद इसमें से बदबू आना शुरू होती है। हम परेशान हो जाते हैं कि आखिर बदबू को कैसे कंट्रोल किया जाए। अगरबत्ती जलाते हैं, ये जलाते हैं। और उसी बीच मैं सोचता हूँ कि इस पूरे प्लानिंग में, क्योंकि मैं अकेला तो फेंक कर आ नहीं सकता टुकड़े, किसी और को लेना ज़रूरी है। तो उसी बीच मेरा एक दोस्त है फैज़ल ख़ान, मैं फैज़ल ख़ान को ये पूरी बात बताता हूँ और उससे बोलता हूँ कि वो मेरा साथ दे। फैज़ल ख़ान मान जाता है और मैं फैज़ल ख़ान के साथ मिलकर 27 फरवरी की, जो 26 फरवरी की रात थी, उसी रात में जाकर उन टुकड़ों को वहीं का जो पोखर था, जो तालाब था, वहाँ पर ले जाकर बोरे में भरकर फेंक आता हूँ। हमें यकीन था कि हम पकड़े नहीं जाएंगे, वो सड़ जाएंगे, गल जाएंगे, पानी में डूब जाएंगे। लेकिन उसी दिन पुलिस को ये टुकड़े मिल गए और पुलिस छानबीन कर कर हमारे पास तक पहुँच गई। हम हमसे जो कुछ हुआ वो गलती से हुआ, हम सिर्फ अपनी बेटी को डरा रहे थे, लेकिन अचानक से बेटी ख़त्म हो गई और हमने अपने गुनाह को छुपाने के लिए ये सब कुछ किया, अपनी बेटी के टुकड़े कर दिए। तो इंसान देखिए, पहले माता पिता से गलती हुई, लेकिन उसके बाद उनके अंदर से अपने आप को बचाने के लिए उनके अंदर से प्यार व्यार सब ख़त्म हो गया और उन्होंने अपनी बेटी के ही टुकड़े कर डाले। तो कितनी ख़तरनाक बात है। आप इस घटना पर क्या बोलेंगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आठ मई को जो सज़ा सुनाई जाएगी, मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि माता पिता को क्या सज़ा सुनाई गई। तो फ़िलहाल में बात करते हैं उन लोगों की जिन लोगों ने इससे पहले वाली वीडियोस में कमेंट किए हैं और उनके कमेंट का जवाब देते हैं।
तो पहला कमेंट किया है, ये जो कमेंट है ये सैफुल्ला सिद्दीकी ने किया है। इन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं आपका दोस्त बोल रहा हूँ, पहचान लिया आपने, बताओ क्या हो रहा है। सैफुल्ला सिद्दीकी, मैंने आपको पहचान लिया है, आप बताइए आप कैसे हैं। और ये कमेंट किया है माज यूज़र ने, इन्होंने कहा है माज भाई गुड नाइट, मैं नाइट ड्यूटी पर हूँ और मैं आपकी वीडियोस को देखता हूँ, आप वीडियोस बहुत अच्छी बनाते हैं। अजय अहमदाबाद से, शुक्रिया अजय भाई। और ये कमेंट किया है रहीस कुरैशी ने, इन्होंने कहा है मोहम्मद रहीस कुरैशी राजस्थान कोटा, अगली वीडियो में मेरा नाम ज़रूर लेना। बिल्कुल रहीस कुरैशी भाई, आपका नाम हमने लिया है। वैसे आप क्या करते हैं राजस्थान में, और राजस्थान घूमने आने का मेरा भी मन कर रहा है, तो घूमने हो सकता है मैं आऊँ। और ये कमेंट किया है प्रवीण कुमार ने, इन्होंने कहा है मेरा नाम प्रवीण कुमार यादव है, नेपाली सरलाही से हूँ। अच्छा, कमेंट किया है रंजीत कुमार ने, इन्होंने कहा है कि भाई हम आपका पूरा वीडियोस देखते हैं, मेरा नाम रंजीत कुमार है। शुक्रिया भाई कि आप हमारा पूरा वीडियोस देखते हैं। और ये कमेंट किया है नायक ने, इन्होंने कहा है नमस्ते भैया, सुरेश चंद नायक मेरा नाम है, गुलाबी उड़ीसा से हूँ। शुक्रिया भाई ये आपने कमेंट किया। अरबाज ने कमेंट किया है हाय हेलो अरबाज, कैसे हो आप। और ये कमेंट किया है यूज़र ने अस्सलाम वालेकुम, आपका वीडियो सुनकर सीखने को मिलता है, अल्लाह पाक आपको खुश रखे। मैं सऊदी अरब से देख रहा हूँ, यूपी से श्रीवास्तव हूँ। तो श्रीवास्तव जी आप सऊदी अरब कैसे पहुँच गए इतनी दूर, पूरा यूपी पूरा इंडिया छोड़कर आप वहाँ पर पहुँच गए जॉब करने के लिए। और ये कमेंट किया है माहिरा के अल्फाज ने, अगर किसी से प्यार हो जाए और हम उसके बिना रह नहीं सकते और हम हमारे साथ रहना ना चाहे तो क्या करें, प्लीज़ रिप्लाई दें। तो देखिए, अगर आपको किसी से प्यार हो जाए और अगर आप उसके साथ रहना चाहते हैं, वो आपके साथ नहीं रहना चाहता, तो सबसे अच्छा रास्ता ये है कि आप उसको जैसे मतलब आपको खुशी मिले आपको वैसा करना चाहिए, और उसको जैसे खुशी मिले वैसा करना चाहिए। और फ़िलहाल में ये उन लोगों के कमेंट थे जिन लोगों ने किए थे। अगर आप भी चाहते हैं आपके कमेंट का मैं जवाब दूं तो नीचे जाइए, जल्दी से कमेंट कर दीजिए। अगली वीडियो में मैं आपका कमेंट्स का जवाब दूंगा और आपके सवाल का जवाब दूंगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, ख्याल रखिए।